हमारे तबारा जो इलेक्ट किये होगे विधायक हैं जो मंत्री गण हैं वो भी इनी सडकों से गुजरते हैं मगर इसकी कोई सुनवाई नहीं इस तरफ आने वारा जो भी आदमी आता है वो इस तरफ देखता है नहीं आखे उपर करके गाड़ी में बैठा आगे चला जाता है हमारा बेसमेंट है इन भाईयों का भी बेसमेंट है तो उसमें पानी बरा बड़ा है तो हमारी बिंती है इस सरकार से सरकार वे अधिकारियों से भी किरपया इस तरफ भी ध्यान दे वोट तो नई दीक आ रहे हैं तो हम वोट किसको दे वोट जो सडके बनाएगा जो यहां अमस्कार आप देख रहे हैं वाईजो पानिपत्व और माब के साथ संदीव शरमा लगातार हो रही बरसात में जहां पूरे सहर बर में जल भराव की स्थिती है तो वहीं सहर से जो गाउं की तरफ जो जाने वाले में रास्ते हैं उनके भी इसी तरह के बुए हालात हैं खस्ता हालात हैं और ये फिलाल जो असंद रोड की तस्वीरे मैं आपको दिखाना हैं जो शोरूम यहां पर बनाए गया हैं उनकी बेस्मेंट तक पानी खूल सुका है और यहां से राजसबा सांसद और पूर मंतरी किर्शन-लाल-पवार भईशी रास्थे से निकलते हैं ग्रामिन विधायक भी यहां से निकलते हुगे तुमाम अधिकारिय भी का पूरे शेर का इस तरीके का हाल है कि पूरे शेर में तो ही है और जो हमारा जो या में सड़क है असंद रोड झो की जीन, फत्याबाद, हिसार, केथल और भी पंजाब तक जो जाता है चीका अगुला ये से उसको जोडने वाली में सड़क पर ये हाल है कि उसमें पलग कम से कम चारचा फूरड के घर्ड़ trud के हैं जो बड़ी बड़ी गाड़ियंन को से गुझरते भी सुनुआई वह तो कैसे होग है क्योंकि इसकी इस तरह आने वाड़ा जो भी आदमी आता है वो इस तरह देखता है नहीं आखे उपर करके गाड़ी में बैठा आगे चला जाता है हमारा बेसमेंट है इन भाईयों का भी बेसमेंट है तो उसमें पानी बरा पड़ा है पीछे नालियां चोक है हमारी जो यहां की पार्षद हैं 22 नंबर वार में शिरिमती चंचल योगेश डावर हमने उनको भी कई बार कहा है कि यहां अगर पाइप लाइन डली है यहां जो भी सीवर लाइन डली है उसको दुरूस्त करें इस पानी की निकासी हो अभी पीछे एक अफ़ते पहले जो भी यहां पर खड़े कर दिये गए वो खड़े कमसे कम 8-8 फुटके हैं और उन खड़ों में कोई ना कोई हर रोज गिरता है फिर हमें उनको उठाना पड़ता है हर रोज यहां पर चोट लगती है कल एक मैला बेहोश हो गई बेसूद हो गई उसको फिर हमें अमर्जंसी में जाके दाख हैं और यहां का अब वोट तो निए बात है कि कर दे हैं और यह स्थिति अब की नहीं है यह पिछले उपर जितनी बारिश होती है इधर डलान उसकी वज़े से सारी चोकिंग हो जाती है विजली का काम है मेरा सारा आप देख लो सारा बर गया है कम से कम ढई तीन लाग रुपए का फरनीचर का सारा जिसमें बैड हैं अपना डाइनिंग टेबल्स हैं इन बाइसाब का भी है बा देखिए कि इस तरह से जो इनकी बेस्मेंट के अंदर पानी घुसा हुआ है और बेस्मेंट से पानी टुलू पंप के द्वारा निकाला जा रहा कुछ और दुकानदार है आप लोगों को तमाम लोगों को प्रिसानिया होती है क्या कुछ दिक्कते हैं और भी बहुत सारे चोठील भी होते होंगे गिरते भी होंगे अरोज इसलिए हमारी यहां पर शोप के अंदर भी बहुत पानी जैसे गाड़ी बहुत बड़े-बड़े खड़े और रखें जी बहुत ज़्यादा पानी के दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है जी बहुत सारा हमारा फरनीचर सब चीज के अंदर बहुत ज्यादा ही पानी की समस्या है यहां पर कोई निकासी नहीं यहां पर कोई सुनवाई नहीं बहुत गाड़ी ये डेमज हो चुकी है यूँझे तमाम दुकानदारों को यहां से पीडा हो उर किसा छो यहां से रोज रागीर हैं जो टू वीलर फौर वीलर तमाम जो वहिकल्ड अपने लेकर के निकलते हैं वह यहां पर चोटिल भी होते हैं उनकी गाड़िया भी तूप और साफ तोर से धुकानदारों का यह कहना है कि चुनाव के वक्त वोट मांगने यहां पर लोग जरूर आते हैं नेता जरूर आते हैं लेकिन वोट मांगने के बाद जीतने के बाद कोई इनकी तरफ सुध लेने वाला नहीं है आप लोगों से अपील रहेगी कि इस वीडियो को शेर करें नमस्कार